Israel का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Israel जो है वो एक देश का नाम है, यानी कि जैसे भारत एक देश का नाम है, अमेरिका एक देश का नाम है, उसी तरीके से Israel जो है एक देश का नाम है। और Israel दक्षिण पश्चिम एशिया में स्थित एक देश है। यह दक्षिण पूर्व भूमध्य सागर के पूर्वी छोर पर स्थित एक देश है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि Israel अधिक लेबनानी कैदियों को मुक्त करने के लिए तैयार है, तो आप कहेंगे Israel is set to free more Lebanese prisoners. Israel is set to free more Lebanese prisoners. या अगर आप ये कहना चाहें कि Israel में जनजीवन पहले की तरह सामान्य रहेगा, तो आप कहेंगे life in Israel will continue as normal. Life in Israel will continue as normal. या अगर आप ये कहना चाहें कि Israel ने युद्ध क्षतिपूर्ति में अरबों डॉलर स्वीकार किए, तो आप कहेंगे Israel accepted billions of dollars in war reparations.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।